स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Lahsuni Allo bhujiya। तो इसके लिए मैंने आठ से दस आलू लिए हैं और इनको अच्छे से साफ़ कर लिया है। और अब हम इसके करेंगे पीसेस। तो हमको जो है इसके बहुत ज़्यादा मोटे और बहुत ज़्यादा पतले पीसेस नहीं करने हैं, इस तरीके से लंबे लंबे जो है पीसेस करने हैं। इसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी रखनी है और ना बहुत ज़्यादा मोटी रखनी है। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसके पीसेस रख लीजिए। तो ये देखिए सारी आलू मैंने काट के रख लिए हैं। तो ये देखिए अब हम गैस ऑन कर लेते हैं। कढ़ाई को अच्छे से पहले गर्म हो जाने दीजिए। जब गर्म हो जाए तो अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल। आप जो भी ऑयल में खाना पसंद करते हैं वो करिए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें एक चौथाई चम्मच मेथी के दाने डाल दीजिए। मेथी के दाने डालने के बाद थोड़ा सा आप चला लीजिए। और अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर। और जो हमने आलू कट करके रखे हुए थे वो हम इसमें डाल देते हैं और इसको भी हम अच्छे से चला लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल दीजिए, जैसा खाना पसंद करते हैं। मैंने आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। और इसको डाल के हम मीडियम गैस पे ढक के रख देंगे ताकि आलू हमारे अच्छे से जल्दी गल जाएं। और एक तरफ अब हम लेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती ली है मैंने, ये देखिए, और दो हरी मिर्चें हैं, थोड़े से लहसुन है। और इनको हमको बहुत ज़्यादा पेस्ट नहीं तैयार करना है, बस इसको दरदरा पीसना है। बस आप मिक्सी में डाल के इनको एक बार अच्छे से चला दीजिए, तो कि जो है बहुत ज़्यादा हमको इसमें, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर आप पेस्ट बनाएंगे तो हमारी bhujiya उतनी क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमको इसको जो है दरदरा पीसना है। ये देखिए ये इस तरीके से रेडी हो गई है। मेरा जार थोड़ा सा बड़ा है, इस वजह से आपको अगर नहीं दिख रही तो ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए तो ये रेडी हो गई है। और इधर हम अपनी bhujiya भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए तो आलू भी हमारे गल गए हैं। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से सात मिनट लगते हैं। तो ये देखिए जो अभी हमने पीस के रखा हुआ है धनिया, लहसुन और हरी मिर्च का, इसको हम इसमें मिक्स कर देते हैं और इसको अच्छे से चला देते हैं। और इसको फिर से हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। बहुत ज़्यादा देर आपको नहीं ढकना है। और फिर हम पाँच मिनट बाद इसको चेक करते हैं। और अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम तेज़ करके इसको थोड़ा क्रिस्पी बनाएंगे, क्योंकि ये क्रिस्पी ही बहुत अच्छी लगती है। इस तरीके से आप फैला दीजिए और थोड़े थोड़ी देर बीच पे चलाते रहिए ताकि कढ़ाई में चिपके नहीं। ये देखिए पाँच मिनट बाद ये एकदम रेडी हो गई, क्योंकि गैस का फ्लेम हमने तेज़ कर रखा है।
लेकिन अगर आपको एकदम ऑयल हटाना है कि हाँ हम bhujiya में एकदम तेल नहीं रखेंगे, तो आप इसको क्या करिए, कढ़ाई में इस तरीके से फैला दीजिए। चारों तरफ आप इसके जो है कढ़ाई में bhujiya को फैला देंगे ना, तो बीच में जो है सारा ऑयल, जो थोड़ा भी ऑयल है वो किनारे से आलू से हट जाएगा। और ये देखिए, तो जो है उसके बाद आप थोड़ी देर बाद इसको पाँच से सात मिनट बाद ये देखेंगे कि जो ऑयल आलू में था वो भी नीचे मतलब कढ़ाई में आ चुका है। तो चलिए हमारी bhujiya एकदम रेडी हो गई है। गैस मैंने बंद कर दी है। तो चलिए हम सर्व करते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है। अगर आपने आलू bhujiya खाई होगी, अगर आप इस तरीके से Lahsuni Allo bhujiya बनाएंगे तो वाकई बहुत टेस्टी लगती है। आप पूड़ी पराठे राइस किसी के भी साथ खाइए। ये देखिए, तो अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो कमेंट करके बताइएगा। लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, खूब सारा शेयर करिए और subscribe कर दीजिए चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।